नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ में आशुतोष तिवारी। राजधानी भोपाल सहित प्रदेश की आर्थिक राजधानी इंदौर में कोरोना एक बार फिर से डराने लगा है। राहत की बात यह है कि रोजाना मिलने वाले कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या की तुलना में आज जो संक्रमित मरीजों की संख्या आई है उनकी संख्या कम है, लेकिन Madhya Pradesh के इंदौर में 24 घंटे के अंदर पाँच कोरोना संक्रमित मरीजों की पुष्टि की गई है। इंदौर में रोजाना कोरोना के मरीज सामने आ रहे हैं। बीते 24 घंटे में पाँच संक्रमित मरीज मिले हैं। इनमें से एक ही परिवार के चार लोग हैं। इनमें से दो स्टूडेंट भी शामिल हैं। बच्चों की मां की कोरोना रिपोर्ट एक दिन पहले पॉजिटिव आई थी। कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग में तीन लोग दूसरे दिन संक्रमित मिले हैं। इसके अलावा ओल्ड जीडीसी कॉलेज की महिला प्रोफेसर भी संक्रमित मिली हैं। इसके बाद कॉलेज में हड़कंप मच गया है। इंदौर में जो पांच संक्रमित मरीज मिले हैं उसकी जानकारी निकालने के लिए बुधवार को ही स्वास्थ्य विभाग की टीम उनके घर जाएगी, उनकी ट्रेवल हिस्ट्री व कॉन्ट्रैक्ट हिस्ट्री पता करेगी। साथ ही उनके संपर्क में आने वाले लोगों की भी सैंपल लिए जाएंगे। बीते पाँच दिन में इंदौर जिले में तैंतीस कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आ चुके हैं। माता जीजाबाई शासकीय कन्या स्नातकोत्तर महाविद्यालय की महिला प्रोफेसर की कोरोना रिपोर्ट बुधवार को पॉजिटिव आई है। इसके बाद कॉलेज में हड़कंप मच गया है। प्रिंसिपल डॉक्टर द्विवेदी के मुताबिक स्वास्थ्य विभाग को इसकी जानकारी दी गई है। सभी छात्राओं को मास्क लगाने के निर्देश दिए गए हैं। साथ ही उनका वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट भी चेक किया गया है। जिन छात्राओं का वैक्सीनेशन नहीं हुआ था उन्हें बुधवार को कॉलेज नहीं जाने दिया गया है। महिला प्रोफेसर ने सरकारी और प्राइवेट जगह टेस्ट कराए हैं, जहां रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। प्रिंसिपल की मुताबिक महिला प्रोफेसर के पति की रिपोर्ट भी पॉजिटिव होने की बात पता चली है। महिला प्रोफेसर की क्लास और उनके संपर्क में आए करीब 50 से ज़्यादा स्टूडेंट्स का आरटीपीसीआर टेस्ट करवाया गया है। महिला प्रोफेसर के संपर्क में आए करीब 12 प्रोफेसर समेत प्रिंसिपल ने भी जांच करवाई है। उनकी रिपोर्ट आनी बाकी है। प्रिंसिपल ने बताया है कि जिस क्लास में प्रोफेसर पढ़ाती थीं उससे बंद कर दिया गया है। विभाग को भी अगले तीन दिन के लिए सील कर दिया गया है। संपर्क में आए प्रोफेसर को तीन दिन तक कॉलेज नहीं आने के, के लिए कहा गया है। इंदौर में बीते 24 घंटे में पांच कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आए हैं। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने उनकी जानकारी जुटाना शुरू की है और प्रारंभिक तौर पर स्वास्थ्य विभाग को इन पॉजिटिव लोगों की जो जानकारी मिली है उनमें से तेजाजी नगर क्षेत्र के रहने वाले एक ही परिवार के चार लोग कोरोना पॉजिटिव हैं। इनमें से दो बच्चे और उनके पिता कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। इसके एक दिन पहले उनकी मां की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। अब स्वास्थ्य विभाग की टीम इनकी जानकारी जुटा रही है। टीम को पता चला है कि दोनों बच्चों में एक ही उम्र 10 तो दूसरे की 11 साल है, जबकि एक कोरोना पॉजिटिव राजेंद्र नगर क्षेत्र का रहने वाला है। इधर एक व्यक्ति इंदौर के बाहर का रहने वाला है। इधर स्वास्थ्य विभाग की टीम अब इन कोरोना पॉजिटिव लोगों की डिटेल निकालने में जुट गई है और टीम इन सभी लोगों की ट्रेवल हिस्ट्री और कॉन्ट्रैक्टर हिस्ट्री का पता कर रही है। इसके साथ ही उनके रिश्तेदारों, आसपास के लोगों और परिवार के अन्य सदस्यों के भी सैंपल लिए जाएंगे। उल्लेखनीय है कि 29 नवंबर को एक पॉजिटिव तेजाजी नगर इलाके का ही निकला था। देखा जाए तो इंदौर में रोजाना आरटीपीसीआर और रैपिड एंटीजन के माध्यम से कोरोना की जांच की जा रही है। आंकड़ों की बात करें तो 26 नवंबर को लेकर 30 नवंबर तक 33 कोरोना पॉजिटिव मरीज सामने आ चुके हैं। अभी भी स्थिति 42 एक्टिव केस है वहां पर। आंकड़ों पर नजर डालें तो जिस प्रकार कोरोना पॉजिटिव मरीजों की संख्या में उतार चढ़ाव देखने को मिला है, उसी प्रकार सैंपलिंग या कहें कि कोरोना की जांच के आंकड़े में भी उतार चढ़ाव नजर आ रहा है। स्वास्थ्य विभाग के मुताबिक अब तक इंदौर में सतासी प्रतिशत सेकंड डोज का वैक्सीनेशन पूरा हो चुका है, लेकिन अभी भी इंदौर जिले में करीब साढ़े तीन लाख लोग ऐसे हैं जिन्हें सेकंड डोज लगना बाकी है। इसमें कई लोग ऐसे हैं जिसमें सेकंड डोज लगाने की अवधि निकल गई है, जबकि स्वास्थ्य विभाग द्वारा इंदौर के सभी नगर निगम जोन से लेकर मोबाइल वैन के माध्यम से कोविड वैक्सीन लगाए जा रहे हैं।